किसानों के आंदोलन ने। पंजाब में उनकी सरकार है। ऐसा जब आंदोलन होता है 26 तारीख को, जब किसान नेता कुछ कह रहे थे कि ये फाइनल मैच है, तब पंजाब सरकार को पंजाब से निकलने वाले ट्रैक्टरों पर निगरानी करके जो हैबिचुअल क्रिमिनल्स है उनको प्रिवेंटिव अरेस्ट करनी चाहिए थी, नहीं की। राहुल गांधी लगातार केवल समर्थन नहीं कर रहे थे, उकसा रहे थे। सीएए में भी ऐसा ही हुआ। Congress की रैली होती है, सड़क पर आने की वो चेता उकसाते हैं और दूसरे दिन से सड़क पर आंदोलन शुरू होता है। वैसा ही ये भी आंदोलन है। Congress की सरकार है वहां, जानबूझकर किसानों को उकसाया। कल के ट्वीट भी प्रमाण है। कल यूथ Congress के और बाकी Congress के संबंधित संस्थाओं के ट्वीट्स, उदाहरण के लिए मैं बताऊं, एक ट्वीट में Congress ने लिखा, अहिंसक मार्च को हिंसक दिखाने की कोशिश हो रही है। ये जो इतना लाल किले पर हुआ अहिंसक था, और जो नागलोई में हुआ था वो अहिंसक था। और जहां जहां पुलिस ने रोकने की कोशिश की वहां जो हुआ, जिस तरह से पुलिसों पर प्रहार हुआ, तलवार से, डंडे से, जिस तरह से पुलिस को पीटा गया, पुलिस को 300 से ज्यादा पुलिस जख्मी हुए। अभी तो पुलिस ने कहा है 400 लोग जख्मी हुए, अनेक लोग हॉस्पिटल में है और अनेक पुलिस आईसीयू में भी है। और ये कह रहे हैं कि अहिंसक मार्च को हिंसक दिखाने की कोशिश, यह अहिंसक मार्च नहीं था, लेकिन Congress उसको अहिंसक बता रही है। दूसरे ट्वीट में Congress ने कहा है, युवा Congress मजबूती से ट्रैक्टर रैली, रैली के साथ खड़ी है। और ट्रैक्टर कैसे? बस को धड़क देंगे, बैरिकेड को धड़क देंगे, पुलिस जीप को सामने से टक्कर मारेंगे। और तो और Congress के एक ट्वीट में तो जो एक्सीडेंट हुआ वहां कल और जिसमें किसान की मौत हुई, सबने देखा, क्योंकि नसीब से वीडियो शूटिंग हुआ था, नहीं तो Congress ने तो ट्वीट कर दिया पुलिस बर्बरता के चलते एक किसान मरा। और जब पूरे देश से निंदा के स्वर उठने लगे तब जाके राहुल जी का बयान आया कि हिंसा किसी समस्या का समाधान नहीं, शांति की अपील करता हूं। यह पश्चात बुद्धि है। Congress हताश है, निराश है, चुनाव में हार रहे हैं, कम्युनिस्टों की भी वही हालत है, इसलिए पश्चिम बंगाल में भी नए दोस्ती का रिश्ता ढूंढ रहे हैं। वो किसी भी तरह से देश में अशांति तैयार करना चाहते हैं। कोई दंगा भड़के, कोई अशांति हो, कोई हिंसा हो, पुलिस सख्ती करे, पुलिस फायरिंग करे, लोगों की जान माल की हानि हो और फिर भड़काया जाए माहौल, यही Congress की राजनीति अब बच गई है। लगातार बीजेपी और विशेषकर मोदी जी की लोकप्रियता और सफलता बढ़ रही है, Congress और कम्युनिस्टों की घट रही है। उनको चिंता है परिवार राज का क्या होगा। लोगों ने नकार दिया, लेकिन उसी Congress अहंकार के साथ आज इस तरह से हर हिंसा के संभव को उकसाने का काम कर रही है। कल दिल्ली पुलिस ने अद्भुत संयम दिखाया। उनके पास शस्त्र थे लेकिन उन्होंने चलाए नहीं। तलवार से प्रहार हुए, डंडे से प्रहार हुए, पत्थर से प्रहार हुए, फिर भी पुलिस ने संयम दिखाया। यह निश्चित रूप से पुलिस की एक प्रशंसनीय काम है और थोड़े समय में सब अशांति को काबू में मिलाया।
सरकार ने तो दस राउंड चर्चा की की है। साल डेढ़ साल कानून रोकने की, स्थगित करने की भी तैयारी दिखाई है। चर्चा के लिए बुलाया, क्लॉज बाय क्लॉज चर्चा तो करो, दिखाओ किसानों का कौन सा अधिकार कम हुआ है इन कानूनों से। एमएसपी, मंडी, मालिकाना हक, किसी को भी ठेस नहीं पहुंची है, सब जारी रहेगा, ये मालूम है। एक किसान को ऑप्शन देने का प्रयास है इन कानूनों में। Congress भी समझती है, लेकिन Congress ये समझौता होने नहीं देना चाहती। एक तरह से मुझे कभी-कभी लगता है कि जो हारे हैं, जो पराजित हुए हैं लोगों के चुनाव में, वो सब इकट्ठा आकर देश में माहौल बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं। छब्बीस जनवरी को Congress इस तरह से किसानों को उकसाएगी, कहां से कहां Congress गिर गई है, उसका ये उदाहरण है। और इसलिए Congress की ऐसी नकारा सोच की, उकसाने की राजनीति की, और वो जिम्मेदारी से भाग नहीं सकते क्योंकि पंजाब में उनकी सरकार है और उनकी सरकार होकर ये सब तरह से हुआ है, यह हमें समझना चाहिए। और इसलिए Congress के ऐसे राजनीति की हम कड़े शब्दों में भर्त्सना करते हैं। जनता ही इसको सही जवाब देगी, ये वो समझना चाहिए उनको। एक बार सीएए के समय इस तरह का आंदोलन किया, अब वो दूसरी कोशिश कर रहे हैं और भी कोशिश करते रहेंगे, लेकिन सफल नहीं होंगे। देश की जनता मजबूती से विकास के लिए इस सरकार के साथ खड़ी है और सभी कहां बाकी सभी प्रदेशों से प्रदेशों में किसान आंदोलन नहीं है। Congress के प्रयास के बावजूद भी अनेक राज्यों में नहीं हुए हैं। तो इसलिए Congress की इस उकसाने वाली राजनीति की हम भर्त्सना करते हैं। आज मेरे तरफ से इतना ही है। आपको कुछ सवाल पूछना है तो जरूर पूछिए।
So we saw that how farmers and these protesters did not take the designated route yesterday and they came to central Delhi. Now when the question was posed to their leaders, they are clearly dissociating themselves, saying that they were not part of the original protest. You think that when they came out, they said that they will take care of law and order, but they should now take the responsibility that what has happened is because of these leaders, and again they have addressed the press conference, they have blamed the BJP, they have blamed the police, they have blamed the government, but still they are not accepting the fact that they were also at the floor and they did not handle the whole protest peacefully.
Fortunately, there is video recording of every moment. And from record it can be seen who has instigated the mob right from the morning, who defied the agreement they have reached with police when police granted them permission to hold a rally or a tractor march, tractor parade, they used to say. And tractor parade was allowed on the basis of conditions given, which they accepted and did not adhere to. Therefore, everybody is responsible, but police will take care of people present on the scene. But I have narrated who was behind. पीछे कौन था, कौन ट्विटर से ये चला रहा था कैंपेन, कौन उकसा रहा था, ये मैंने वर्णन किया है।
शैलेंद्र।
तो दो किसान संगठन अब इस आंदोलन से अलग भी हो गए हैं और जो एक संसद में मार्च का जो प्रस्ताव था वो भी स्थगित करने का किसान संगठन ने फैसला किया। कुछ लोग माफी भी मांग रहे हैं दबी जुबान से जो इस संगठन आंदोलन से जुड़े हुए हैं। आपको लगता है कि Congress पार्टी को भी तात्कालिक तौर पर इस पूरे हिंसा के पीछे एक माफी मांगनी चाहिए, क्योंकि ये आरोप है कि उनके नेताओं ने इससे भड़काने का काम किया?
बिल्कुल, Congress और उनके नेता Rahul गांधी को देश की माफी मांगनी चाहिए, क्योंकि इस तरह की नकारा रा-, राजनीति देश के लिए लाभदायी नहीं है।
Sir, almost one dozen of uh, dozen uh, rounds of discussion, but still, do you think that because the farmers groups were infiltrated by, uh, by political ideology people, that was the reason why we saw the one?
What happened on 26, that was the zenith of uh, ultimate of all the misunderstanding and the misinformation.
Journalist and you all people who are witness to the whole process will analyze the scenario much better. But one thing is very clear, that it was a sincere effort by government and there was no apparent reason for not saying and only sticking to one word that repeal the law.